हलो गाइज गुड मॉनिंग और आप सब कैसे हैं उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे और हम भी ठीक हैं और आज यह देखिए हम लोग कहा जाने की तैयारी कर रहे हैं सुबह से पाच बज़े उटके आज ना हम लोग को सीखना था इसकूटी तो हम लोग सुबह रील्वे पास ग्राउंड है तो वहां पर ग्रउंड ग्राउंड फिर दम लोग लाल चर्श वाले उसके बंद कर रहा दो अब ग्राउंड recently सावने जुए यह ना वहां पर गया तो इसमें धोड़ बहुत थजुआ लेकिन मेरे अंदर का डार नहीं जा रहा है अंदर से Naw LLC धुच्र अवोसाइकल चलाती है तो उसको थोड़ा तरीका पता है कैसे चलाना है क्या करना है तो यहाँ पर बैट्टु और जैणी मेरे को सीखाने में लगते मेरे को रीना को ऐसे करो वैसे करो तो बस वही सीख रही हूं उसके बाद ये रिना चला रही है इतना आराम से पहली पर चला रही है और एकदम आसानी से मस्त चला ले रही है और एकदम ना इसका स्विट नहीं कर दिये जादा एकदम इसका लेबल एकदम बराबर है एकदम मस्त से चला रही तो हम लोग वहां से सिख विख्या गए थे एक घंटा में एक या दो घंटा लगा हम लोग को और यह दिखिए अभी मज्ज़रा साथ हो तो पांच बज़े घये से पांच चैश दो घंटा हो गए तो वहां से आने के बाद नहीं भाधना रहे हैं यहां चाय तो यहां पर दूद गरम कर रही हूं है उसके बाद मैं यहां पर बनाओंगी चाय और उसके बाद हम लोग यहां पे न मैं दोसा का आटा भीगा के रखी थी परसो नल सो तो वो तीन दिन चल गया आज के साथ तीन दिन हो गया अब कल के लिए कुछ करके रखना पड़ेगा कल मैं बनाओंगी पराठा और सिम्ला मिर्ची का सबजी सुबेरे नास्ता में तो मै आटा खतम होना थोड़ा इसा आटा था तो इसमें एक पतला पतला दोसा बन जाएगा सब के लिए और इसमें ना मैं डालने हूं टमाटर प्याज धन्यापति और हरी मिर्ची इसमें डालके बस घिस लोंगे इसको अच्छा से और घिसने के बाद तवा में तेल डालके सब के लिए और हम सब लोग ने नास्ता भी कर लिए और उसके बाद उसके बाद फिर मैं लगे थी दूसरे काम में अच्छा और कल से ना फिर जो आंटी है ना तो वो भी नहीं आएगी मतलब अभी ना हम लोग जैनी को टीवसन भेजने का सोच रहे हैं आज जाएगी वैसे ज अपड़ा नहीं था खली जड़ों पूछा और बढ़तन करके गई आँटी तो और तो फिरकल से ना पूरा काम मेरे कोई करना पड़ेगा तो यह दिखिए यहां पर बन रहा है मेरा दोस्ता तो पता नहीं मैं कैसे करके सब कुछ मैनेस करूंगी ठीक रहूं तो हो जाता है लेकिन क्या होता है ने कि मैं थोड़ा सा मैं ठख जाती हूं एक डोबार थोड़ा सा किरूंगी तो अ क्या क्या कर सकती यह तो उस हिसाब से संभाद लेंगे सब तो यह दिखिए यहां पी ना प्याज टमाटर का थोड़ा सब बचा हुआ था काटी सी जो मैं तो उसके साथ मैं खाली और हम सब लोगों ने नास्ता तो कर लिया है उसके बाद मैं आ गई हूं बिस्तर ठीक करने में क्योंकि हम लोग वहां से थक हार के एकदम आये थे ना त इतना अच्छा बॉटल था ना मेरे को बहुत ज्यादा पसंद था और उसको मैं खरीदी नहीं थी इसके पापा को ना कोई ग्रिप्ट में दिये थे बच्चे लोग उनके ऑफिस में तीचास डे के दिन ग्रिप्ट मिला था वह बॉटल में देखते इतना अच्छा लगा जिन्दगी में पहली बार इसा बॉटल मिला था मेरे को और वह मेरे पासंद को भी उलावी कलर का तो फिर ना जैनी या बिट्टू से थोड़ा सा बैक से वह छुट गया तो पूरा एकदम तूट गया क्योंकि कांच का बॉटल था अंदर से और उपर से ना प्लास्टिक क वह लगा हुआ था क्या बोलतें जो कवर करते हैं और चोटा सा था मेरे बैग में आराम से आजाता था तो मैं कहीं भी जाती थी तो उसी बॉटल को लेके जाती थी और वह मेहंगा वाला बोटल था तो उतना मेहंगा खरीदने के लिए तो हम लोग तो सोचना पड़ता है मिडिल क्लास वालोगा यही परिसानी है कुछ भी करने से पहले हजार बार सोचना पड़ता है कि हम यह खरीदें की नहीं खरीदें हम यहां जाएं की नहीं जाएं हर चिछ सोच समझ के करना पड़ता है और पुरा घर का जिम्मेदारी रहता है ना तो नहीं हो पाता है तो यहां पर तो उसके बाद वह बॉटल टूट गया और अभी दिखाओंगी मैं बॉटल का तो फिर और एक वुए पसंद था वो भी गया और मेरे को नजकर संडेल पसंद था ऐसे तो मेरे संडेल और मैं लेती ही आजừ कल संडेल नहीं पहनती हूं इसको मे想ह करा पैसा वैशा नहीं देखीग थी तो फिर ना मैं साधी में गई थी पहन के वो साधी से कोई चोरी करके ले गया उस इन मेरे को इतना ज्यादा आखरा था कि पूछो मत तो यह ना मेरे को जो पसंद रहता है वह हमेशा मेरे पास कभी नहीं आता है वह मेरे से दूरी चला जाता है और यह दिखिये यह बॉटल म आपको दिखाऊंगी दिखाऊंगी पर मैं दिखाए नहीं पारी थी तो मैं पूरा कांचमाच उठाई और उसकी और पीठेसी कौई चुरा के ले गया जीब से सबसे फेवरेट मिक्सी था और अभी जितना मिक्सी में पहनती हूं ना वो सब एक दम धिलांगा ढालांगा अजीब सा रहता है उसमें कोई फिटिंग विटिंग नहीं रहता लेकिन एक पहला था जो मेरे को इतना ज्यादा पसंद था तो वह भी चला गया बोलते हैं ना किस संडे को लेकि आई थी मार्केट से ऐसी रखा हुआ था तो उसको हम लोग सब खा लिए एक बार फिर से और यहां पर ना आज मेरे को कुछ-कुछ खटा-खटा सखाने का मन कर रहा था तो मैं यहां पर इमली का वो जो बनाते हैं आज सरसों जीरा अद्रकलस उन डालके तो माल दोंगी तो आप क्योंकि मेरे कोई करना है तो बरतन जमा करके नहीं रख सकती में साथ-साथ में पूरा कर दोंगी तो हो जाएगा साथ में पूरा कर देता है ना तो होता है अगर हम छोड़ देता ना बाद में करेंगे करके तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है तो यहां पर बन गया था मेरे खाना और अगर वीडियो कैसे लगता है बताना और वीडियो पसंद आया तो like share और subscribe जरूर करना और वीडियो को पूरा देखना तो यह देखिए यहां पर बरतन था अच्छा यहां परना में पहले और बरतन माँ जी मैं सोची मैंज़नी वीडियो चालो करी हूँ पर वो चालू नहीं हुआ था बंद पड़ा था मोबाइल तो फिर वो बंद नहीं पाया फिर यहाँ पर थोड़ा सा बरतन निकला तो मैं उसका बनाई अभी यहाँ पर मैं बहुत सारा बरतन और मांजी हूँ तो बस यहाँ पर ना किचन भी हो गया था मेरा साफ तो ठीक है गाईस आज के लिए बस इतना ही अपना ध्यान रखिए खुश रहिए बाई बाई